ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं रत्ना साहू। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में हो रहे नगरीय निकाय चुनाव के लिए आज रात 12 बजे थम जाएगा प्रचार। परसों 20 दिसंबर को होगा मतदान। प्रचार के अंतिम दिन आज कांग्रेस, भाजपा सहित विभिन्न राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों ने झोंकी अपनी पूरी ताकत। मुख्यमंत्री ने भिलाई में रोड शो किया तो वहीं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बेमेतरा जिले में प्रचार के लिए पहुंचे। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरु घासीदास की आज मनाई जा रही है जयंती। मुख्यमंत्री लालपुर धाम में आयोजित गुरु पर्व मेले में शामिल हुए। और दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में दो इनामी महिला माओवादी मारी गई। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश के चार नगर निगमों सहित पंद्रह निकायों में आम चुनाव और सत्रह वार्डों में होने वाले उपचुनाव के लिए आज रात बारह बजे प्रचार थम जाएगा। इसके बाद किसी भी प्रकार की चुनावी रैली, आमसभा और ऐसे चुनावी आयोजन पूरी तरह प्रतिबंधित रहेंगे। वहीं लाउड स्पीकर के माध्यम से प्रचार करने की समय सीमा आज रात दस बजे तक रहेगी। इसके बाद प्रत्याशी घर घर जाकर प्रचार कर सकते हैं। इन नगरीय निकायों में बीस दिसंबर को मतदान होगा। वहीं तेईस दिसंबर को मतपत्रों की गिनती की जाएगी और इसी दिन चुनाव परिणाम घोषित किए जाएंगे। इस चुनाव में आठ लाख से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने कोरोना पीड़ितों के मतदान के लिए भी अलग से प्रोटोकॉल तय किया है। राज्य निर्वाचन आयुक्त ठाकुर रामसिंह ने बताया कि चुनाव संबंधी आवश्यक दिशा निर्देश सभी संबंधित जिलों के कलेक्टर को जारी कर दिए गए हैं। आयोग ने चुनाव वाले शहरों में आज शाम पांच बजे से बीस दिसंबर को मतदान समाप्ति तक शराब दुकानों को बंद रखने का निर्देश दिया है। चुनाव के दिन बीस दिसंबर को संबंधित निकायों में सामान्य अवकाश रहेगा। मतदान के लिए जिला प्रशासन तैयारियों में जुटा हुआ है। दुर्ग जिले में होने वाले चुनाव के लिए मतदान दलों को कल सामग्री वितरण के साथ रवाना किया जाएगा। इस बीच कांग्रेस, भाजपा सहित विभिन्न राजनीतिक पार्टियां अपने प्रत्याशियों के पक्ष में चुनाव प्रचार में जुटी हुई हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज भिलाई में कांग्रेस प्रत्याशियों के समर्थन में रोड शो किया और जनसभा भी ली। इस मौके पर विधायक देवेन्द्र यादव और वरुण वोरा भी मौजूद थे। वहीं भाजपा नेताओं ने भी आज विभिन्न निकायों में पार्टी प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार किया। बेमेतरा जिले में मारो नगर पंचायत चुनाव के प्रचार के लिए आज भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय, भाटापारा विधायक शिवरतन शर्मा सहित कई दिग्गज पहुंचे। इससे पहले कल भाजपा ने भिलाई और भिलाई चरोदा निगम चुनाव को लेकर सोलह बिंदुओं का संकल्प पत्र जारी किया। इस मौके पर भिलाई के चुनाव प्रचार प्रभारी बृजमोहन अग्रवाल, सांसद संतोष पांडेय सहित पार्टी के अनेक वरिष्ठ नेता मौजूद थे।
केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते ने कहा है कि भिलाई इस्पात संयंत्र में निर्मित स्टील प्लेटों का उपयोग नौसेना के साथ ही वायुसेना के एयरक्राफ्ट में किए जाने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बीएसपी की लौह अयस्क की आपूर्ति के लिए रावघाट परियोजना जल्द ही शुरू हो जाएगी। आज आकाशवाणी समाचार से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि बीएसपी द्वारा रेलवे की जरूरतों को भी पूरा किया जा रहा है। रेलवे के लिए नया कारखाना भी शुरू किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि बीएसपी द्वारा लक्ष्य के अनुरूप सात मिलियन टन का उत्पादन किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार का वर्ष 2030 तक देश में 300 मिलियन टन इस्पात उत्पादन का लक्ष्य है। इस समय 150 मिलियन टन इस्पात का उत्पादन किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में कोरोना से बचाव के लिए अब तक दो करोड़ संतानवे लाख तिहत्तर हजार से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। राज्य के विभिन्न जिलों में कोविड टीकाकरण के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में राजनांदगांव में पिछले दो दिनों में चलाए गए विशेष अभियान के दौरान पैंतीस हजार लोगों को कोरोना रोधी टीके की दूसरी डोज दी गई। जिले में कोरोना टीकाकरण की पहली डोज का लक्ष्य पूरा कर लिया गया है। छत्तीसगढ़ की सभी ग्राम पंचायतों में गुड गवर्नेंस इनिशिएटिव मॉडल ग्राम पंचायत कार्यक्रम का विस्तार किया जा रहा है। इसके अंतर्गत प्रदेश की सभी पंचायतों में ग्राम रोजगार सहायकों और पंचायत सचिवों को मनरेगा जॉब कार्ड, सात तरह के रजिस्टर, वर्क फाइल और नागरिक सूचना पटल के बेहतर क्रियान्वयन के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। आगामी 20 दिसंबर से 5 जनवरी तक इस कार्यक्रम का तीसरा चरण चलाया जाएगा। प्रदेश में यह कार्यक्रम छह चरणों में पूरा किया जाना है। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरु घासीदास की आज जयंती है। इस अवसर पर प्रदेश भर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज लालपुर धाम में आयोजित गुरु पर्व मेले में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने लालपुर धाम के शासकीय हायर सेकेंडरी स्कूल का नामकरण स्वर्गीय अंजोर दास पाटले के नाम पर करने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि बाबा गुरु घासीदास के संदेश आज भी प्रासंगिक हैं। वहीं श्री बघेल ने अमर टापू धाम में मंदिर और जैतखाम के दर्शन किए और पूजा अर्चना कर प्रदेशवासियों की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। वहीं छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज सेंट्रल हॉल में स्थापित संत गुरु घासीदास के तैलचित्र पर विधानसभा के प्रमुख सचिव चंद्रशेखर गंगराड़े, विधानसभा सचिव दिनेश शर्मा सहित विधानसभा सचिवालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें श्रद्धासुमन अर्पित किए।
प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। श्रोताओं, आजादी के अमृत महोत्सव पर प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी रायपुर द्वारा आयोजित की जा रही प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में हमारे श्रोतागण काफी उत्साह के साथ भागीदारी कर रहे हैं। कल इस प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के बारहवें अंक में हिंदी समाचार बुलेटिन में प्रश्न पूछा गया था कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दुर्ग जिले में आक्रामक विरोध प्रदर्शन के आरोप में अंग्रेजी हुकूमत ने किस स्वतंत्रता सेनानी के खिलाफ दस हजार रूपये का इनाम घोषित किया था। इसका सही जवाब है रघुनंदन प्रसाद सिंगरौल। प्रश्न के उत्तर में बड़ी संख्या में लोगों ने जवाब भेजे हैं, लेकिन हमें सबसे पहले सही जवाब भेजने वाले विजेता हैं झारखंड राज्य के पलामू जिले के मोहम्मद तबरेज अंसारी। मोहम्मद तबरेज अंसारी को विजेता बनने पर हम आकाशवाणी परिवार की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देते हैं। श्रोताओं, मोहम्मद तबरेज अंसारी आकाशवाणी समाचार के नियमित श्रोता हैं। उन्होंने बताया कि
मेरा नाम मोहम्मद तबरेज अंसारी, पलामू झारखंड का रहने वाला हूँ। रायपुर में पढ़ाई करता हूँ। पिछले पाँच वर्षों से आकाशवाणी रायपुर का मैं नियमित श्रोता हूँ। आजादी का अमृत महोत्सव प्रतियोगिता में विजेता के लिए आकाशवाणी रायपुर को शुक्रिया अदा करता हूँ और देश के आजादी के लड़ाई में भाग लेने वाले सभी स्वतंत्रता सेनानियों को मेरा सलाम।
दंतेवाड़ा जिले के अरनपुर थाना क्षेत्र में आज सुबह पुलिस और माओवादियों के बीच हुई मुठभेड़ में दो इनामी महिला माओवादी मारी गई हैं। पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि मुखबिर से सूचना मिली थी कि गोंडेरास गांव के जंगल में बड़ी संख्या में माओवादी मौजूद हैं। इसके आधार पर बीती रात डीआरजी के जवानों को मौके के लिए रवाना किया गया। आज सुबह जब जवान इलाके में पहुंचे तो माओवादियों ने उन पर गोलीबारी शुरू कर दी। इस मुठभेड़ में मारी गई महिला माओवादी एरिया कमेटी मेंबर हिड़मे कुहरामी पर पांच लाख रुपये और चेतना नाट्य मंडली की अध्यक्ष पोज्जा पर एक लाख रुपये का इनाम घोषित था। घटनास्थल से जवानों ने बड़ी मात्रा में माओवादी सामान भी बरामद किया है। इधर राजनांदगांव जिले के मोहला ब्लॉक के परेवा परवीडीह जंगल से सुरक्षा बलों ने माओवादियों द्वारा छिपाकर रखा गया विस्फोटक और राशन सामान जब्त किया है। जिला पुलिस बल, डीआरजी और आईटीबीपी की संयुक्त टीम ने गश्त के दौरान यह सामान बरामद किया है।
चेन्नई में आयोजित पैंतीसवीं अखिल भारतीय रेलवे बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया। कल हुए फाइनल मुकाबले में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के खिलाड़ी मोहन सुब्रमण्यम ने नब्बे किलोग्राम वर्ग में दूसरा और आकाश दास ने साठ किलोग्राम वर्ग में पांचवां स्थान प्राप्त किया। वहीं उदयपुर में हुई बावनवीं अखिल भारतीय रेलवे क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप प्रतियोगिता में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के दिनेश ने पुरुष वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। इसी तरह मुन्नी देवी ने महिला वर्ग में बेहतर प्रदर्शन किया। खेल और युवा कल्याण विभाग ने प्रदेश की विभिन्न खेल अकादमियों में प्रशिक्षण देने के लिए खिलाड़ियों की चयन सूची जारी कर दी है। यह सूची खेल विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। इन अकादमी में हॉकी, फुटबॉल, तीरंदाजी और एथलेटिक्स खेल अकादमी रायपुर, स्वर्गीय कोदूराम वर्मा स्मृति धनुर्विद्या अकादमी रायपुर तथा बिलासपुर का राज्य खेल प्रशिक्षण केंद्र बहतराई शामिल है। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में उत्तर पूर्व से आ रही शुष्क और ठंडी हवा की वजह से न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों में मौसम और सर्द हो सकता है। वहीं रात के तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने की संभावना है। साथ ही अधिकतम तापमान में ज्यादा परिवर्तन होने के आसार नहीं है। इसके अलावा उत्तर छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में अगले दो दिनों में सुबह कोहरे की स्थिति बनी रहेगी। ठंड के इस मौसम में राज्य के कुछ हिस्सों में चलने वाली शीतलहर और कोहरे की स्थिति के दौरान आम लोगों के साथ ही किसानों को क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, इस बारे में विस्तार से जानकारी हासिल करने के लिए आकाशवाणी समाचार ने बात की मौसम विज्ञान केंद्र रायपुर के मौसम विज्ञानी डॉक्टर एचपी चंद्रा से। इस भेंटवार्ता का प्रसारण प्रादेशिक समाचार एकांश के समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम बातों बातों में के अंतर्गत आकाशवाणी केंद्र द्वारा कल सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर किया जाएगा। इसे छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। नवा रायपुर स्थित आईटीएम यूनिवर्सिटी कैंपस उपरवारा में आगामी 21 और 22 दिसंबर को प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। रायपुर के मयाराम सुरजन शासकीय विद्यालय में आगामी 21 दिसंबर को जिला स्तरीय युवा उत्सव का आयोजन किया जाएगा। इस उत्सव में आरंग, अभनपुर, तिल्दा और धरसीवा विकासखंड के चुने हुए प्रतिभागी भाग लेंगे। अनुसूचित और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थी मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए अब 30 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। रायपुर में एक सेवानिवृत्त प्राचार्य से 40 लाख रुपए की धोखाधड़ी करने का मामला सामने आया है। आरोपी ने लोकपाल अधिकारी बनकर पीड़ित व्यक्ति से विभिन्न पॉलिसी बंद होने का झांसा देकर उससे ठगी की। रायगढ़ जिले के नागरामुड़ा गांव के एक व्यक्ति से 50 लाख रुपए से अधिक की ठगी करने के मामले में पुलिस ने एक आरोपी को ओडिशा के बलांगीर से गिरफ्तार किया है। और रायपुर के देवेंद्र नगर इलाके में एक ज्वेलर्स दुकान से बीती रात करीब 50 लाख रुपए मूल्य के जेवरों की चोरी होने का मामला सामने आया है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में हो रहे नगरीय निकाय चुनाव के लिए आज रात 12 बजे थम जाएगा प्रचार। परसों 20 दिसंबर को होगा मतदान। प्रचार के अंतिम दिन आज कांग्रेस, भाजपा सहित विभिन्न राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों ने झोंकी अपनी पूरी ताकत। मुख्यमंत्री ने भिलाई में रोड शो किया तो वहीं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बेमेतरा जिले में प्रचार के लिए पहुंचे। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरु घासीदास की आज मनाई जा रही है जयंती। मुख्यमंत्री लालपुर धाम में आयोजित गुरु पर्व मेले में शामिल हुए। और दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में दो इनामी महिला माओवादी मारी गई। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।